तो दोस्तों देख सकते हैं अभी मेरे पास ओरेडो का एक निया सिम कार्ड है और इस पे जो है निया निया सिम कार्ड जूना है लेकिन इस पे जो है एक ओफर है वो ओफर आपको जो है दिखा दे रहा हो बहुत ही अच्छा ओफर है इस पे तो अभी देख सकते हैं मैंने जो तो इसको जो है आप फिलाल इसमें रीचार्ज नहीं किये हैं तो देख सकते हैं अभी लाइन एक्सपायर अलेड़ बता रहा है और जीरो जीरो केडी बता रहा है तो इसको रीचार्ज करके फिर मैं आपको रीचार्ज करके दिखाता हूँ कि जो है ये कैसे जो है आफर एक्टिवेट करते हैं तो वीडियो में बने रहे हैं वीडियो को पूरा जो है देखें तो जो है मैं रीचार्ज करके जो है करता हूँ तो अभी मैंने दो केडी का जो है इस पे रिचार्ज कर दिया है दो केडी का ओफर था इसमें और तीन केडी का भी था तो दो केडी का मैंने रिचार्ज कर दिया है और देख सकते हैं आपको मैं दिखा दे रहा हूं देख सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं दो केडी का मैंने किया हुआ है तो वापस इसमें भी जो है यह मिल रहा है वापस देख सकते हैं यू गोटे चांस टू वी स्पीन दा वील तो पहले सबसे पहले मैं इसका आफर जो है एक्टिवेट करता हूँ क्योंकि ओर डियो सरफ्राइज आफर मैं वो ओफर है तो देख सकते हैं यहां पर 500 GB एन 1000 लोकल मिनट 3 KD में है और 500 GB 2 KD में तो पहले 2 KD वाला मैं ओफर एक्टिवेट करता हूँ यहां से सक्क्राइब किया और देख सकते हैं कि होता है कि हाँ हो गया देख सकते हैं यह सक्सपूल बता दिया तो अभी देख सकते हैं एक मेरा यह भी हो गया है बजेट भी मिल गया है और इसको अब मेन वहां से चेक करते हैं तो देख सकते हैं यहां पर 200 फिल्स बैलन्स भी इसमें बचा हुआ है और 500 GB मुझे मिल गया है 30 दिन के लिए और उपर देख सकते हैं स्पीन करने के लिए भी दिया हुआ है तो स्पीन भी करके देख लिए इसमें क्या मिलनी वाला तो उस पर टेच कर दिये sensor करने में यहां 20 देख करेंगे देश सकते हैं क्या मिलता है इस बार नेट वापा स्पर मिल गया तो वापा 10 GB फिर मिल गया है पहली बार जब किये थे तो दो केटी ऊड़ी गया था नेट जो है बन था वह आप फिर 10 GB मिल गया तो देख सकते हैं अभी दोनों हो गया यहाँ पर एक दिन के लिए 10 GB मिल गया है और 500 GB भी मिल गया है तो देख सकते हैं आभी वहाँ पर 200 फिल्स बैलन्स भी दिखा रहा है और यहाँ पर 10 GB जो अभी एड़ उन में हुआ हो और यह 500 GB तो अभी यह 10 GB जो मिला हुआ यह एक दिन की बैलिटी है यह कल से यह 30 दिन का जो बैलिटी दिखा रहा है यह कल से चालो होगा तो इस तरह से आपके उसमें सरफराई जो फर्में अगर दे रहा है तो आप फिर आपका खताम हो जा रहा तो रिचाज के पेले क्या कीजिएगा कि जिसमें अगर निट खताम हो जाले तो उसका नेट बंद करके तभी रिचाज कीजिएगा नहीं तो क्या होगा? वय, लोग के सामने और यह बहुत अच्छा फ़या उफर हो गया तो उम्मीद करतें वीडि जरूर कर दीजिए और हमारे चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए तो चलिए ठीक है मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई